वेलकम टू टेकेश पर स्वागत है आप सबी कार साइंस फन और इलेक्टरिक के बिलकुल इन नहीं दुनिया में गैस आप लोग ने आज तक कई फ्यूचर स्टिक कार और बाइक ज़रू देखे होंगे लेकिन कि आप लोग ने आधी कार और आधी बाइक जिसा कोई वेकल देखा है नहीं न, डूंट वरी आज हम आपको दिखाने वाले हैं आधी कार और आधी बाइक वेले इलेक्टरिक वेकल जिनने एक नजर में देख कर चोंक जाओगे इस वीहिकल को चला कर एसा लगता है कि आप बाइक भी चला रहे हो और कार भी ऐसे वीहिकल काफी कम देखने को मिलते हैं हमने आपको इससे भी राप्ता करवा दिया है तो जल्दी से इस वीडियो का लाइक कर दे और चैनल पर नए होते हैं जल्दी से सब्सक्राइब करके नोटिपिकिसन बेल को ओन कर दे तो देर ना करते हुए शुरुवात करते हैं नमबर वन पर है ट्रिपल अर्बन कारगो वीहिकल डेन्बर की एक कमणी ने जर्मन इलेक्ट्रिक स्कूटर निर्मार्टा गौक्स के साथ मिल कर ट्रिपल इलेक्ट्रिक कारगो स्कूटर बनाया है ट्रिपल स्कूटर highly robust unique design वाला एक strong स्कूटर है जो शहरों में स्कूटर को तेज, फूर्तिला, पर एड्रोइट बनाने में सक्षम बनाता है। इस वहिकल की हाई डिग्री एक्सेबिलिटी शहरों में यातायात की भीट को दूर करने में मंदद कर सकता है। ट्रिपल स्कूटर में एक विशाल कार्गो स्पेस दिया गया है, जो बल्डे पेकेजों को समय जुद कर सकती है। इसके कार्गो स्पेस में फूर्ड डिस्टिबियूशन परपोस, हीटिंग, कूलिंग या फ्रीज मोडियूले के साथ सेट अप किया जा सकता है। इसके लब कार्गो स्पेस के लिए वेश्ट कलेक्शन, टूल बोक्स कमपार्टमेंट के लिए मोडियूल भी है। यहां तक कि एक मोबाइल कॉफी बार के लिए भी मोडियूल दिया गया है। पावरोड स्पेस्विकेशन की बात करेगा तो, ट्रीपल कार्गो स्कूटर में 3.4 KW की एन्विल बुच्टेस मोटर और 194 NM का टॉर्ग दिया गया है। टूप स्पिट की बात करें तो ट्रीपल कार्गो स्कूडर को 45 km पर हरकी स्पिश से दोला सकते हो इस कलाविस स्कूडर में 8 kWh की लिथियमान बैटरी दी गई है जिसे एक बल फुल चार्ज करके 100 km तक नोनिश्टो ब्राइड ले सकते हो चार्जिंग समय की बात करें तो इस स्कूडर को 8 घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है इस कलाविस स्कूडर में 750 लिटर का लोटिंग वोल्यूम टेंक दिया गिया है डेमिनिशन की बात करें तो इस टिपल स्कूडर की लेंथ 241 cm और वीथ 127 cm दी गई है कंट्रोल फॉक्शनल फीचर की बात करें तो इस स्कूडर में बुश्ट बटन, डबल अप और इंजिन पावर, हज़र लाइट, ड्राइव फोरवर्ड और बेकवर्ड्स, डिस्क ब्रेक्स, पार्किंग ब्रेक्ट, लाइट रेगुलर और बीम, डिरेक्शन इंडिकेटर स्पिडोमिटर, होवन, बेटरी स्टाटेश डिस्प्ले, इगनिशन लोक और बूर्ड रिलिस बटन जैसे फीचर दे गये हैं ट्रिपल कार्गो स्कूडर में बीना ड्राइवर के 200 कजी के लोडिंग की मिस्टरी दी गई है नमबर टू पर है ट्रिपल फोर पीकप डेन्मार्क की ही कंपनी ने जर्मन इलेक्टिक स्कूडर निर्मता गोक्स के साथ मिलकर ट्रिपल फोर पीकप इलेक्टिक कार्गो स्कूडर बनाया है जो शहरों में स्कूडर को तेज, फूर्तिला और एड्र बनाने में सक्षम बनाता है इस वीकल के हाईली डिग्री एकसेबिलीटी शहरों में यातयात की भीट को दूर करने में मदद कर सकता है 444 P-Up को सलक की सफाई के लिए वर इस्टीर क्लिनिंग करने के लिए विखसित किया गया है 444 P-Up नगर निंगम के ग्रीस स्पेस का रख रखाव भी करता है 444 P-Up शहर के माध्यम से आसानी से चलता है वो 300 किलोगराम भार तक ले जा सकता है ट्रिपल फॉर पीकप छे करस्ट में एवेलेबल है ट्रिपल फॉर पीकप में स्मॉल स्टोरेज बोक्स के साथ वन लाज बोक्स दिया गया है जिसमें छोटे बोक्स में सामन या छोटी वस्तू के लिए और बला बोक्स बले सामन को रखने के लिए बनाया गया है पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ट्रीपल फॉर फीकप में 1200 वोट की इलेक्टिव मोटर दी गई है टोब स्पिट की बात करें तो इस वहिकल को 87 से 30 किलोमेटर पर हरकी इस विसे दोला सकते हो ट्रीपल फॉर फीकप में 2.4 क्वह एंड 4.8 क्वह की लिथियमायन बेटरी दी गई है जिससे एक बलफुर चार्ज करके 25 से 100 किलोमेटर तक नोनिस्टो ब्राइड ले सकते हो इस वहिकल का वेट 140 केजी दिया गया है इसके साथ ये वहिकल 300 केजी का लोट उठा सकती है डायमेंशन की बात करें तो 244 पीकप की लेंथ 214 सेंटीमिटर, वीथ 100 सेंटीमिटर, हाइट 134 सेंटीमिटर और 15 सेंटीमिटर ग्राउंड क्लेरंस दे गया है कंट्रोल फक्षन फीचर की बात करें तो 244 पीकप में बटन तो स्वीच बिट्वीन वाकिंग एंड साइकलिंग प्रेस, ड्राइब फोरवर्ड और बेकवर्ड्स, ड्रम ब्रेक्स, पार्किंग ब्रेक्स, लाइटिंग फ्रॉन एंड बेक्ट, टायरेक्शन इंडिकेटर, स्पीडोमिटर, होवर्न, बेटरी स्ट प्रेक्स राइब के लिए टेक केर, बाई